अनिल कुमार जे विदान परिशा सदस्य स्रिमती बंदना बर्मा जे जिला पंचाद अध्यक्स साकेंद्र प्रसाप सिंग जे राश्तिय लोगदालो के संगठन मंत्री से अजीत राठी जे नगर पालिका अध्यक्स बिजनार के अध्यक्स स्रीमती इंदरा सिंग जे नगर पंचाय जालू के अध्यक्स से लोकेंद्र चोधरी जे भारती जनता पार्टी के लोगसभा के प्रवारी सुनील भराला जी लोगसभा के संयोजग स्रीमती कमले सेनी जी आज के सर्कारिक्रम में पस्तित भारती जनता पार्टी और राश्तिय लोगदल के सभी पदादिकारी कार्ण भारी संख्या में अपना श्रिवात प्रदान करने के लिए पस्तित सभी बैनों और भाईयों आज भारती जनता पार्टी का स्थापना दिवस भी है इस उसर पर भारती जनता पार्टी के कोट कोटी कार्यकरताओं को बदाई देते हुए कि इस पावन धरा को जो हमारी पौराणिक और इत्यासिक प्रिष्ट भूमी की पावन धरा है इसे नवन करते वे मैं आप सब का हिर्दे से विनंदन करता हूँ बैनों और भाईयों भारती जनता पार्टी और रास्तिय लोगदल मिल करके चिनाव लड़ा रहे हैं और हम लोगों का गड़बंदन प्रदान मंत्री मोदी जी के संकल्पों को आगे बढ़ाने के लिए तीसरी बार मोदी जी को देश की बागडोर सौप करके विक्सित भारत की परिकल्पना को हम साकार कर सके इस त्रिष्टी से हम सब मिल करके कारे कर रहे हैं आप सब जानते हैं कि पिछले दस वर्स में मोदी जी के नित्रत्तों में बारती जनता पार्टी की सरकार ने देश के हित में जो कारे किये हैं आज देश और दुनिया में उसका डंका बजरा है यही करण है कि पहली बार अन्यदाता किसान किसी सरकार के जेंडे का हिस्सा बना है और अन्यदाता किसानों का सरकार के जेंडे का हिस्से में आने का मत्तब था चाहिवा प्रधान मंत्री किसान बीमा की योजना हो प्रधान मंत्री किर्सिशिचाई की योजना हो रिण माफी की योजना हो या फिर प्रधान मंत्री किसान सम्मान निदी का लाव आम किसान को प्राप्त होना और इन सब के साथ साथ किसानों की मसीहा चौदरी चरण सिंग्जी को भारत का सरवच नागरिक सम्मान भारत रत्म देकर के हमारे अनदाता किसानों का सम्मान करने का कारे भी मोदी जी ने किया है मैंनोर भाईयो जब सरकार नहीं बल्कि गाँ को गरीब को किसान को नौसवान को मैलाओं को केंद्र में रख करके कारे करती हैं तब जादी बात छूड़ जाता है तब संप्रदाई बात छूड़ जाता है तब पुष्टी करण की नीथी त्रोही तो जाती है तब एक ही मंत्र गुंसता है वह मंत्र है स और सबकी विकास का आजे मंत्र दुनिया के अंदर गुज रहा है जो लोग भारत के बारे में पहले 2014 के पहले हंसते थे आज वे सबका साथ और सबके विकास के इस मंत्र के साथ ऐसा मोहीत हो रहे हर छेत्र में बारत की तारीज कर रहे हैं और बैस्टिक मंच पर मोदी जी के नित्रित्व में सम्मान बढ़ाई बारत के अंदर सुरक्षा किस्तिती बहतर हुई है मोदी जी के प्रवंदन और नित्रित्व का लोहा इस सजी की सबसे बड़ी महामारी के दोरान भी दुनिया ने देखा अभी दो दिन पहले की घटना है ब्रिटेन का सबसे प्रफिष्टित समाचार पत्र है दा गार्डियन और दा गार्डियन ने अपने एक वहाँ पर एक वहाँ पर न्यूज छपी है और न्यूज छपी है कि पाकिस्तान के अंदर दो वर्स पहले वहाँ पर बीस आतंगबादी मारे गए आतंगबाद मरने के पीछे का स्रोट गार्डियन को कहां से प्राप्त हुआ है यहाँ वह समाचार पत्र ही जाने लेकिन एक बात तैह है कि बैनो और भाईयो भारत का आतंगबाद के प्रती जीरो टॉन लेंस की जो नीती है पुलवामा की घटना के बाद भारत ने जो कहा था प्रदान मंत्री मोदी जी ने जो कहा था कि भारत माता के सपूतों का बेलदान बिर्थ में नहीं जाएगा और भारत आज दुनिया का वा देश है जो दुस्मन की माद में घुस करके उसे ठिकाना लगाना जानता है और यह कारे भारत ने एरिस्टाई के माद्यम से करके दिखाया था आज दुनिया के अंदर आप देख रहे होंगे तमाम देश भारत क्या अनुसर्ण कर रहे हैं और अनुसर्ण ही नहीं कर रहे हैं बलकि यह भी तैय कर रहा हैं, लोगों के लिए अकोतुलारस्थ्स्रेक आश्थ्रे कभी से है, भारत की सब्से उबरती वी दुनिया के अटथे वी उस्ता में भारत, भारत दुनिया के अंदर सबसे दिक रोजगार देने वाला देश, फिरी में 80 करोड लोगों को रासन देन देश। आप सब जानते हैं इससे पहले लोग तरसते थे गन्य का कीमत 10-10 साल लगते थे 5-5 साल लगते थे गन्या किसान गन्या तो दे देता था लेकिन मुल्य का भुक्तान नहीं वो पाता था किसान को पैसा लेना पड़ता था साकारों से सूद में पैसा लेना पड़ता था हमने सुनिश्कित किया है 120 चीनी मिलों में से 105 चीनी मिले एक सब्ता के अंदर गन्ना मुल्ले का भुक्तान कर रही है जो बाकी 15 है इनके भी बेच कसे जा रहे है कि हम उसी को चलाने देंगे जो समय पे